भाई नमस्कार, रात के दो बज रहे हैं और मैंने आपको कहा था कि ये video आपको सुबह आठ बजे मिलेगी, तो आपको ये सुबह आठ बजे मिल रही होगी। इस video में मैं आपको कंप्लीट डिटेल बताऊंगा कि आपको टायर टू की तैयारी कैसे करनी है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ, जो रिस्पांस आप लोगों ने दिखाया मुझे interview के बैच वन पे, वो एक घंटे के अंदर अंदर ही सारा फुल हो गया। तो अब बैच वन में किसी का एडमिशन नहीं हो सकता है, मैं उसमें किसी को इनरोल नहीं कर सकता हूँ, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। लेकिन हाँ, हो सकता है कि बैच टू बैच थ्री भी आए, तो आप लोग इंतज़ार करिएगा, तब तक थोड़ा सा नज़दीक भी आ जाएगा आंसर की, हो सकता है रिजल्ट भी आ जाए, तो interview के डेट्स भी पता चल जाएंगे। लेकिन उस बैच में सिर्फ वही लोग हैं जो सेवेंटी प्लस स्कोर किए हुए हैं, जिनको लगता है कि वो सिक्सटी प्लस स्कोर करेंगे, जिनका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं टायर वन में। बॉर्डर वालों को मैंने उसमें इनरोल नहीं कराया है, ठीक है। टायर टू है क्या, सबसे पहले ये जानते हैं। टायर टू एक डिस्क्रिप्टिव exam है जिसमें आपको आपके लोकल लैंग्वेज से इंग्लिश में ट्रांसलेशन करना है और इंग्लिश से आपके लोकल लैंग्वेज में ट्रांसलेशन करना है। टोटल ये चालीस नंबर का है, दस नंबर का उसमें स्पोकन है जो आपका interview के टाइम पे जांचा जाएगा। तो इस चालीस नंबर के क्वेश्चन में आपको पासिंग मार्क्स लाना होता है, ठीक है। बीस नंबर पासिंग मार्क्स होता है। इस चीज़ के लिए मैं आपको तीन चीज़ें बताऊंगा, तीन बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। सबसे पहले आपको क्या काम करना है, डेली एक पेज हिंदी राइटिंग और एक पेज इंग्लिश राइटिंग लिखना है, या जो आपका लोकल लैंग्वेज है एक पेज उसकी राइटिंग और एक पेज इंग्लिश की राइटिंग लिखना है, पाँच सौ वर्ड्स का, क्योंकि पाँच सौ वर्ड्स वहाँ पे होंगे तो आपको पहले से प्रैक्टिस करनी होगी। ये करना क्यों है? इसको करने से सबसे पहले आपके हाथ की प्रैक्टिस होगी, लिखने की प्रैक्टिस होगी, और सेकंड थिंग आपकी राइटिंग सुधर जाएगी। राइटिंग का बहुत बड़ा रोल होता है किसी भी exam में, किसी भी डिस्क्रिप्टिव exam में राइटिंग का रोल बहुत बड़ा होता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अब इसके सोर्सेस क्या होंगे, कहाँ से आप लिखोगे, तो उसके बहुत सारे सोर्सेस हो सकते हैं। सबसे पहला तो मैं ये कहूँगा कि आपका कोई लोकल मैगजीन हो और एक इंग्लिश मैगजीन, आप किसी एक महीना का ले आकर रख लीजिए, एक मंथ का। लोकल मैगजीन से एक पेज लिखिए और इंग्लिश वाले मैगजीन से एक पेज लिखिए। उससे फ़ायदा क्या होता है कि अगर कहीं पॉलिटिकल या जियोग्राफिकल या साइंटिफिक अगर पैराग्राफ्स आ जाए हैं तो आपको परेशानी नहीं होगी उस समय लिखने में, उसके मतलब को समझने में। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपकी प्रैक्टिस बनी रहेगी अगर आप मैगजीन से लिखते हैं तो। दूसरा सोर्स होता है आपका लोकल न्यूज़पेपर। आपके यहाँ लो, लोकल न्यूज़पेपर आता होगा, उड़िया में, हिंदी में, गुजराती में, जो भी आपने लोकल लैंग्वेज ऑप्ट किया होगा उसको लेके आप वहाँ से लिख सकते हैं। और इंग्लिश न्यूज़पेपर तो आप अगर एक भी ले लेते हैं तो मुझे लगता है कि एक साल तक लिखते रह जाएंगे, इसमें उतना कंटेंट होता है, क्योंकि उससे आपको सिर्फ राइटिंग बनानी है अपनी, और सेकेंड थिंग आपको उससे वर्ड्स से गो थ्रू होना है कि कैसे कैसे वर्ड्स होते हैं।
थर्ड थिंग, आपके घर में किताबें होंगी ज्योग्राफी की, हिस्ट्री की, पॉलिटी की, साइंस की, ये सारी किताबों से भी आप लिख सकते हैं इंग्लिश राइटिंग। इससे क्या होगा कि आप जो साइंटिफिक वर्ड्स हैं, जो जियोग्राफिकल वर्ड्स हैं, जो हिस्टोरिकल वर्ड्स हैं, जो पॉलिटिकल वर्ड्स हैं, जैसे फैटर्निटी, सोवरेनिटी, इन सब चीज़ों से आप थोड़े से रूबरू हो जाएंगे कि भाई क्या होता है ये चीज़, कैसे लिखते हैं, स्पेलिंग्स क्या होती है इनकी, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये तो आपके सोर्सेस हैं कि आप राइटिंग कहाँ से करें। सेकेंड काम आपको करना है ऑल्टरनेट डेज पे, एक दिन आपको इंग्लिश को ट्रांसलेट करना है अपने लोकल लैंग्वेज में और एक दिन आपको अपने लोकल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना है इंग्लिश में। इसके सोर्सेस भी वही होंगे, जो राइट, जहां से आप राइटिंग लिख रहे हैं उसी सोर्स से आप इसको ट्रांसलेट भी करिए, लेकिन एक दिन इंग्लिश से करिए अपने लोकल लैंग्वेज में और एक दिन अपने लोकल लैंग्वेज से इंग्लिश में करिए। डेली डेली आप नहीं कर पाएंगे तो आप एक एक दिन करिए और चीज़ें थोड़ा सा याद रखने की कोशिश करिएगा कि किस चीज़ को आपके लोकल लैंग्वेज में अगर इंग्लिश है इसका मतलब तो आपके लोकल लैंग्वेज में इसको क्या कहें, जैसे फ्रैटर्निटी, फ्रैटर्निटी एक पॉलिटिकल वर्ड है तो इसको हिंदी में कहते हैं भाईचारा। हाँ, तो ये चीज़ें अगर आपको वहाँ पे मिलेंगी ना तो आपको स्ट्राइक नहीं कर पाएंगी। तो उससे पहले अगर आप पहले से तैयारी करके रखेंगे तो आपको ईजिली वहाँ पे कोई परेशानी नहीं होगी। सबसे पहली दिक्कत कि ये नहीं होगी कि आपकी उंगलियों में दर्द नहीं होगा पाँच सौ, पाँच सौ वर्ड्स लिखने में, क्योंकि टाइम भी आपके पास ज़्यादा नहीं है। आपको ये राइटिंग एक घंटे में करना है। डेली जो आप राइटिंग लिख रहे हैं, एक पेज और हिंदी और एक पेज आपका लोकल लैंग्वेज और एक पेज इंग्लिश का, उसको आप टाइम बाउंड में लिखिएगा। एक घंटे में आपको ये कंप्लीट करना है। कोशिश करिएगा कि एक घंटे से पहले पहले में कंप्लीट कर ले, क्योंकि एग्जामिनेशन टाइम पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें हर्डल्स होती हैं। आपका फिंगरप्रिंट लिया जाता है, आपसे सिग्नेचर कराया जाता है, तो दो चार मिनट वहाँ बर्बाद होते हैं। तो कोशिश करिएगा कि एक घंटे से पहले पहले आपको एक हज़ार वर्ड लिखने की प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको तीसरी बात बताने जा रहा हूँ, ये एज पर नोटिफिकेशन मैं बोल रहा हूँ, एज पर नोटिफिकेशन ये लिखा हुआ है कि जो भी टायर टू देगा he will be provisionally admitted to tier three until unless he pass the tier three. Passing marks ले आना होता है, उसमें कोई कट ऑफ नहीं होती कि आप उसको कट ऑफ पास करोगे तभी आप टायर टू थ्री में जाओगे या interview देने जाओगे। अगर आप टायर टू में बैठ रहे हो और अगर आप पासिंग मार्क्स ले आ रहे हो तो आपको टायर थ्री में ऑटोमेटिकली आप एडमिटेड हो टायर थ्री, मतलब कि interview देने के लिए, ठीक है। ये था मेरे हिसाब से बेस्ट स्ट्रेटजी है टायर टू के लिए। अगर आपको, अगर आप एक महीना लगातार इसको करते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट बहुत ही अच्छा करके आओगे, सोचने की बात ही नहीं होगी कि टायर थ्री में जाएंगे या नहीं जाएंगे, हंड्रेड परसेंट जाओगे। बाकी ऐसे ही प्यार बनाए रखिए और सपोर्ट करते रहिए, बहुत अच्छा लगता है। और क्या कहूँ, अब चल जाता हूँ, सो जाता हूँ, दो बज गए रात के। Good night.